नमशकार किसानमित्रों किसी भी जीवित प्राणी को विकास करने के लिए पूशक तत्वों की ज़रूरत होती है। हर प्राणी के लिए पूशक तत्व अलग-अलग प्रकार के होते हैं। बात करें पेड़ पौदों की तो इन में जिंक, नाइट्रोजन, फासफुरस, प्रोटास, कॉपर, मैगजीन, एल्शियम, मैगनिशियम और गंधत जैसे कई तरह के पुशक तत्व की जरूरत होती है इन पुशक तत्व की कमी और अधिक्ता होने पर पौदों में कई तरह के परिवर्तन दिखाई देते हैं आज हम पौदों के लिए आवश्यक पुशक तत्व और जरूरत और पौदों में उत्पन होने वाली प्रभाव बारे में चर्चा करेंगे नाइट्रोजन की कमी नाइट्रोजन के प्रभाव नाइट्रोजन की अधिक्ता के क्या प्रभाव आईए जानिये पौदों के लिए आवश्यक पोशक तत्व नाइट्रोजन नाइट्रोजन पौदों के लिए एक बहुत आवश्यक तत्व होता है जमीन में नाइट्रोजन की आपूर्ती के लिए फसल चक्र अपनाना चाहिए फसल चक्र के दोरान फैली वाली फसलों को उगाने से जमीन में नाइट्रोजन की आपूर्ती बनी रहती है फसलों में नाइट्रोजन का इस्तमाल से पौदों की जोड तना और पत्तियों में विकास देखने को मिलता है इसमें इसके अलावा हरे चारे में और सबजी वाली फसलों में इसका इस्तमाल से कोई वार पैदावार ली जा सकती है नाइट्रोजन की कमी के प्रवाब नाइट्रोजन की कमी के वज़े से पौधो का बढ़वार रुक जाता है पौधो पर बनने वाली फूल और फल कम मातरा में बनते हैं नाइट्रोजन की कमी की वज़े से अनाज वाली फसल दाने कम मातरा में बनाती है इस कमी की वज़े से पौदो उपर प्तियां पीली परती हैं और सूखने लग जाती हैं जिससे पौदो का विकास रुख जाता है। उनका विकास असामान्य रूप से होता है इसके अधिक होने के कारण कही तरह की रोग पौधे को लग जाते हैं तो यह थी जानकारी नाइट्रोजन यानी यूरिया के महत्व की अगर यह जानकारी आपके काम आ सकती है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भू स्वाइब करना जानकारी तरह जलाई पल्शेस करना भूदोर यह जाल मिक आ कि अल्सय कुर्च भढा बिर।